दोस्तों लास्ट की वीडियो में ना हमने Prime Numbers के बारे में जाना था एंड देखा था कि Prime Numbers को स्क्वायर रूट एन में हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि कोई नंबर प्राइम है या नहीं। एंड आज के वीडियो में हम देखेंगे कि काफी सारे अगर मेरे को Prime Numbers एक साथ फाइंड करने हैं ऑप्टिमाइज वे में, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ sieve algorithm का यूज करके। Sieve algorithm competitive programming में एक बहुत ही ज्यादा यूजफुल एल्गोरिदम है एंड मैं तुम में से काफी लोगों को सजेस्ट करूंगा कि भाई ये एल्गोरिदम तो जान लो, क्योंकि काफी क्वेश्चंस में तुम्हें इस एल्गोरिदम और इस एल्गोरिदम के वेरिएशंस तुम्हें दिखने ही वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Luv एंड स्वागत है आपका कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग कोर्स के एपिसोड 59 में। फटाफट शुरू करते हैं कि sieve algorithm होती क्या है एंड यूजिंग sieve algorithm हम कैसे प्राइम्स को फाइंड कर सकते हैं ऑप्टिमाइज्ड वे में, ठीक है। तो हम, मैं ना तुम्हें sieve algorithm समझाने के लिए यहाँ पे एक ना पहले काफी सारे नंबर्स लिख लेता हूँ, ठीक है, काफी सारे नंबर्स लिख लेता हूँ। तो मैं ना 1 से लेके 30 तक नंबर्स लिख लेता हूँ सारे, ठीक है। तो ये मेरे हो गए 1 से लेके 30 तक नंबर्स हो गए, ठीक है। अब मेरे को करना क्या है ना, मेरे को जानना है कि इन नंबर्स में कौन से प्राइम है और कौन से प्राइम नहीं है, ठीक है। तो अब sieve algorithm क्या बोलती है ना, sieve algorithm बोलती है कि मैं अभी ये सारे नंबर्स को, इन सारे नंबर्स को मैं बोल दूंगा कि प्राइम है, ठीक है, ये सारे के सारे नंबर्स प्राइम है, ठीक है। और स्टार्टिंग में हम 1 को तो डिसमार्क कर देंगे। 1 को क्यों डिसमार्क कर देंगे, क्योंकि 1 हमारा Prime Number नहीं है, हमें पता है। अब मैं क्या करूंगा ना, अब मैं 2 के सारे मल्टीपल्स, 2 एक मेरा Prime Number है, तो Prime Number होता क्या है, जिसका जो फैक्टर्स हैं, एक वो नंबर खुद हो और एक 1 हो, ये दो फैक्टर्स होने चाहिए किसी भी Prime Number के। तो 2 के जितने भी मल्टीपल्स होंगे वो तो Prime Numbers नहीं होंगे, 2 के सारे के सारे मल्टीपल्स Prime Number नहीं होंगे, 3 के सारे सारे मल्टीपल्स Prime Number नहीं होंगे, 4 के सारे के सारे मल्टीपल्स Prime Number नहीं होंगे, है ना। तो मैं क्या करूंगा ना, अभी मैंने अज्यूम किया कि ये सारे के सारे नंबर्स Prime Numbers हैं, तो मैं क्या करूंगा, 2 के सारे नंबर्स को मतलब क्रॉस कर दूंगा कि वो तो Prime Numbers नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, पहले तो 2 एक मेरा Prime Number है तो वो मेरा सही था, 2 एक मेरा Prime Number है, ठीक है। अब 2 का मल्टीपल 4, 4 मेरा Prime Number नहीं है, 6 Prime Number नहीं है, 8 नहीं है, 10 नहीं है, 12 नहीं है, एंड ऐसे करते करते सारे इवन नंबर्स क्रॉस आउट हो जाएंगे। ऐसे अब मेरे सारे के सारे इवन नंबर्स क्रॉस आउट हो गए। अब मैं गया 3 पे, ठीक है। अब मैं किसी भी अनमार्क्ड नंबर पे जाता हूं ना जिसको मैंने क्रॉस आउट नहीं किया है, मैं एज्यूम करता हूं कि वो Prime Number है। क्यों? क्योंकि अगर मैं किसी भी अनमार्क्ड नंबर पे गया हूं, मतलब 3 है, तो अगर ये इस पॉइंट तक क्रॉस आउट नहीं हुआ है, क्योंकि अगर 3 Prime Number नहीं होता ना, तो उससे पहले कोई ना कोई नंबर ऐसा होता जो उसको क्रॉस कर गया होता। क्योंकि 3 से पहले किसी भी नंबर ने 3 को क्रॉस आउट नहीं किया, इसलिए 3 Prime Number है। अब मैं क्या करूंगा, 3 को मैं Prime Number मान लूंगा, 3 को मैं Prime Number मान लूंगा और 3 के सारे के सारे मल्टीपल्स को मैं क्रॉस आउट कर दूंगा। तो यहाँ पे 3 के सारे मल्टीपल्स क्या हैं, 3 6 ऑलरेडी क्रॉस्ड आउट है, 9 को क्रॉस आउट कर देंगे, 12 ऑलरेडी क्रॉस्ड आउट है, 15 को क्रॉस आउट कर देंगे, फिर 17 19 ये सब तो नहीं करने हैं, 18 ऑलरेडी क्रॉस्ड आउट है, 21 को क्रॉस आउट कर देंगे और फिर यहाँ पे 27 को क्रॉस आउट कर देंगे, ठीक है। तो ये 3 के सारे मल्टीपल्स हो गए क्रॉस आउट एंड वो Prime Number नहीं होंगे। उसके बाद मैं नेक्स्ट नंबर पे जाऊंगा जो क्रॉस्ड नहीं है, जो क्रॉस्ड नहीं है, ठीक है। अब मेरा नेक्स्ट नंबर क्या आ गया, ऑटोमेटिकली 5 आ गया, तो यहाँ पे 5 को हम बोल देंगे Prime Number। अब 5 के सारे मल्टीपल्स को मैं क्रॉस आउट कर दूंगा, तो 5 के सारे मल्टीपल्स क्या हो गए हमारे यहाँ पे, 10 ऑलरेडी क्रॉस्ड आउट है, 15 ऑलरेडी क्रॉस आउट है, 20 भी क्रॉस आउट है, 25 को क्रॉस आउट कर देंगे और 30 क्रॉस आउट हो गया हमारा।
अब मैं जाऊँगा नेक्स्ट नंबर पे जो क्रॉस नहीं हुआ हुआ है तो वो क्या है मेरा सेवन सेवन मेरा प्राइम नंबर हो गया। अब मैं सेवन के सारे मल्टीपल्स को सेवन के सारे मल्टीपल्स को क्रॉस आउट कर दूँगा तो फोर्टीन ऑलरेडी क्रॉस आउट है ट्वेंटी वन भी ऑलरेडी क्रॉस आउट है ट्वेंटी एट भी ऑलरेडी क्रॉस आउट है, ठीक है? अब मैं जाऊँगा नेक्स्ट नंबर पे तो इलेवन इलेवन नंबर मेरा क्रॉस आउट नहीं था तो इलेवन से पहले ऐसा कोई नंबर नहीं था जिसका एक मल्टीपल इलेवन होगा तो इलेवन क्रॉस आउट नहीं हुआ तो मतलब इलेवन प्राइम नंबर है कि इलेवन से पहले कोई नंबर नहीं था जिसने उसको क्रॉस आउट किया हो तो इलेवन प्राइम नंबर हो गया, इलेवन के सारे मल्टीपल्स क्रॉस आउट कर देंगे तो ट्वेंटी टू हो चुका है क्रॉस आउट। अब थर्टीन आ गया, थर्टीन के भी साथ थर्टीन को प्राइम नंबर मान लिया, थर्टीन के सारे मल्टीपल्स क्रॉस आउट कर देंगे, ट्वेंटी सिक्स ऑलरेडी क्रॉस आउट है, सेवनटीन प्राइम हो गया, सेवनटीन का कोई मल्टीपल है नहीं, नाइनटीन प्राइम हो गया, फिर ट्वेंटी थ्री भी प्राइम हो गया, और यहाँ पे हमारे ये प्राइम नंबर्स आ गए। तो तुम देख रहे हो हमने ज्यादा कंप्यूटेशन नहीं किया यहाँ पे, बट मैंने वन से लेके थर्टी तक सारे के सारे प्राइम नंबर्स फाइंड कर लिए मेरे, two three five seven eleven thirteen seventeen nineteen twenty three और यहाँ पे ट्वेंटी नाइन भी, ट्वेंटी नाइन भी यहाँ पे क्रॉस आउट नहीं हुआ था ना, तो ट्वेंटी नाइन भी आ गया। तो ये सारे प्राइम नंबर्स है। और ये जो एल्गोरिदम मैंने यूज करी कि हम सारे मल्टीपल्स को क्रॉस आउट कर देंगे, फिर जो नेक्स्ट नंबर आएगा अगर वो क्रॉस आउट नहीं है तो उसको प्राइम नंबर मान लेंगे। इस एल्गोरिदम को हम बोलते हैं sieve algorithm. Sieve algorithm, sieve algorithm बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम देखते हैं सीव एल्गोरिदम का कोड कैसे एक्चुअली में लिखना है, ठीक है। तो कोड देखते हैं हम सीव एल्गोरिदम का कैसे लिखेंगे यहाँ पे। तो क्वेश्चन क्या है बेसिकली, क्वेश्चन किस क्वेश्चन में तुम्हें सीव एल्गोरिदम का काम आएगा। तो लेट से तुम्हारे पास एक क्वेश्चन था जिसमें तुम्हारे पास क्यू क्वेरीज हैं, ठीक है। क्वेरीज मेरी टेन टू पर सेवन के आसपास क्वेरीज हैं, ठीक है। और मेरे को हर एक क्वेरी में ना एक नंबर एन दिया गया है। अब नंबर एन भी टेन टू पर सेवन के आसपास का नंबर है, ठीक है। नंबर एन भी टेन टू पर सेवन के आसपास का नंबर है। अब मेरे को हर एक क्वेरी में बताना है कि नंबर जो एन है वो प्राइम है कि नहीं, बस ये सिंगल बताना है। अब मैं ट्रेडिशनल जो स्क्वायर रूट एन वाला मेथड जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था वो नहीं कर सकता, क्योंकि उसके यूजिंग अगर मैं हर एक नंबर के लिए प्राइम चेक करूँगा तो square root of ten to power seven complexity होगी, तो टोटल complexity कितनी हो जाएगी, हर एक क्वेरी में ten to square root of ten to power seven का लूप चलेगा, तो ten to power seven, ten to power seven into square root of ten to power seven, ये वाली हमारी टाइम complexity हो जाएगी, इतनी हमारी टाइम complexity हो जाएगी। एंड ये पास नहीं होगा हमारा एक सेकंड में, ये काफी ज्यादा टाइम complexity है ना, यहाँ पे टेन टू पावर सेवन आएगा, तो ये हमारा पास नहीं होगा एक सेकंड में। तो इसके लिए यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, ये क्वेरीज के लूप के बाहर ही ना, यहाँ पे क्वेरीज के लूप के बाहर ही हमें सारे कंप्यूट करने पड़ेंगे। तो वो उस क्वेश्चन पे भी हम आते हैं कि हमारी हमें क्यू क्वेरीज दी गई है और हर एक क्वेरी में मेरे को बताना है प्राइम है कि नहीं, वो क्वेश्चन अभी करते हैं। बट अभी देखते हैं सीव एल्गोरिदम सीधा देखते हैं कि कैसे जनरेट करनी है। तो मैं ten to power seven prime generate करने हैं मेरे को, टेन टू पावर सेवन तक के सारे नंबर्स जो प्राइम हैं वो जनरेट करने, ठीक है। तो ये मैंने N ten to power seven ले लिया। अब मैं क्या करूंगा ना, एक वेक्टर बना लेता हूं मैं ten to power seven size का, टेन टू पावर सेवन साइज का प्राइम इज प्राइम करके वेक्टर बना लेता हूँ, इज प्राइम, और यहाँ पे मैं वन बोल दूंगा। बेसिकली इस प्राइम जो मेरा वेक्टर है ना, यहाँ पे तुम इसको बुलियन भी रख सकते हो, बुलियन भी रख सकते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने एक वेक्टर बना लिया एन साइज का बुलियन एरे। बुलियन एरे क्या बोल रहा है कि बेसिकली is prime of आई क्या बोलेगा, इस प्राइम ऑफ आई क्या बोलेगा हमारा कि आईथ नंबर प्राइम है कि नहीं, आईथ नंबर प्राइम है कि नहीं। बेसिकली इस प्राइम ऑफ आई अगर ट्रू होगा तो मतलब आईथ नंबर प्राइम है। तो अभी मैंने क्या किया कि इस प्राइम वाला एक एन साइज का एरे बनाया और सभी नंबर्स को मैंने बोल दिया हमारे प्राइम है। तो यहाँ पे यही किया था ना, थर्टी तक नंबर्स लिखे थे और बोल दिया था कि सारे के सारे नंबर्स मेरे थर्टी जो है नंबर्स सारे के सारे प्राइम नंबर्स है, ऐसा अज्यूम कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सबको ट्रू मान लिया, मतलब वन फिल किया था तो मतलब ट्रू होता है वन का मतलब। तो यहाँ पे मैंने क्या बोला, सारे मेरे नंबर्स एन जो नंबर है सारे प्राइम है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे सबसे पहले क्या कर देंगे, is prime of zero is equal to is prime of one is equal to कर देंगे फॉल्स। अब हम क्या करेंगे, टू से लेके एन तक का लूप चलाएंगे। कोई भी नंबर अगर प्राइम मिला हमें, कोई भी नंबर प्राइम मिला, उसके सारे के सारे मल्टीपल्स हम नॉन प्राइम मार्क कर देंगे। तो यहाँ पे मैं लूप चलाऊंगा टू से लेके, for int I is equal to two, I less than N plus plus I, ठीक है। हर एक नंबर के थ्रू जाएंगे। अब चेक क्या करना है, अगर ये नंबर प्राइम है कि नहीं, ठीक है। इफ यहाँ पे कंडीशन लगा दूंगा, if is prime of I is equal equal to true, ठीक है। If is prime of I is equal to equal to two, तो अब क्या करना है, आई एक प्राइम नंबर है, अब आई के सारे मल्टीपल्स को हम नॉट प्राइम मार्क कर देंगे, उनको फॉल्स कर देंगे। तो आई के सारे मल्टीपल्स कैसे आएंगे, फॉर इंट जे, अगर आई का मल्टीपल है, जे आई का मल्टीपल है, तो जे हम शुरू कहां से करेंगे, टू इंटू आई से शुरू करेंगे, वन इंटू आई से तो फर्क नहीं पड़ता ना, वन इंटू आई को फॉल्स मार्क नहीं करना है क्योंकि आई तो हमारा प्राइम है। टू इंटू आई से शुरू करेंगे और हम क्या करेंगे, हर बार यहाँ पे जे लेस देन एन, जब तक हमारा जो मल्टीपल है एन से छोटा है, और हर बार मल्टीपल आगे आगे करना है ना, तो जे में क्या ऐड कर देंगे, प्लस इज इक्वल टू आई, तो जे में हर बार I add करते जाएंगे तो आई के सारे मल्टीपल्स आ जाएंगे। तो जे क्या है, टू इंटू आई होगा, फिर जे थ्री इंटू आई होगा, फिर जे फोर इंटू आई होगा, है ना। तो यहाँ पे क्या कर देंगे फिर इसके बाद, is prime J is equal to false, तो बेसिकली सारे मल्टीपल्स को हमने फॉल्स मार्क कर दिया यहाँ पे। तो इस प्राइम ऑफ आई सिर्फ हमारा प्राइम नंबर्स के लिए ट्रू होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं तुम्हें एक चला के दिखाता हूँ, हंड्रेड नंबर्स के लिए मैं प्रिंट कर देता हूँ यहाँ पे। इतना सा ही हमारा एल्गोरिदम है, ये इतना सा ही एल्गोरिदम है, इसमें और कुछ नहीं है खा-, खास, ठीक है। तो for int I is equal to one से लेके लेस देन हंड्रेड तक मैं तुम्हें प्रिंट करके दिखाता हूँ हमारी वैल्यूज इस प्राइम ऑफ आई की। तो यहाँ पे C out is prime of I कर देते हैं। तो यहाँ पे तुम देख रहे हो टू के लिए वन है, थ्री के लिए वन है, फाइव के लिए वन है, सेवन के लिए वन है, इलेवन के लिए वन है, है ना, थर्टीन के लिए वन है। तो सभी प्राइम नंबर्स हमारे यहाँ पे निकल के आ गए हैं, ठीक है। सभी के सभी प्राइम नंबर्स हमारे यहाँ पे निकल के आ गए हैं। और ये थर्टी वन, ट्वेंटी नाइन, तो तुम देख रहे हो हंड्रेड तक मैंने प्रिंट किया है, मतलब पूरे एरे में टेन टू पर सेवन प्लस टेन से छोटे सारे प्राइम नंबर्स को हमने मार्क कर दिया ट्रू या फॉल्स। तो यहाँ पे काफी ऑप्टिमाइज्ड वे में मैंने काफी सारे प्राइम नंबर्स फाइंड कर लिए एंड इसलिए सीव की एल्गोरिथम काफी इंपॉर्टेंट होती है। एंड अभी आज के वीडियो में तो नहीं, बट नेक्स्ट वीडियो में मैं तुमसे वेरिएशंस भी डिस्कस करूंगा सीव की, जहां पे हम देखेंगे कि सीव में तुम कैसे कैसे हल्के हल्के चेंजेस करके कैसे कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स चीजें सॉल्व कर सकते हो, प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो, है ना, वो सब चीजें देखेंगे। बट अभी के लिए हमने ये जो एक क्वेश्चन देखा था ये वाला कि क्यू क्वेरीज होंगी, तो क्यू क्वेरीज के लिए क्या करूंगा, यहाँ पे इंट क्यू सी इन क्यू तो यहाँ पे क्यू क्वेरीज लेट से मैं बोल देता हूँ फाइव क्वेरीज हैं और मेरे को बताना है कि नंबर प्राइम है कि नहीं। तो मान ले ये हमारी क्वेरीज है, मान लेते हैं तो यहाँ पे क्यू इनपुट ले लेंगे और यहाँ पे क्या कर देंगे वाइल क्यू माइनस माइनस है ना? और यहाँ पे अंदर इनपुट नंबर ले लेंगे और यहाँ पे चेक कैसे करेंगे? If is prime of number is equal equal to true मतलब इज इक्वल टू ट्रू लिखने की ज़रूरत नहीं है ना? तो यहाँ पे कर देंगे प्राइम और एल्स के केस में क्या कर देंगे? नॉट प्राइम तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो पहले क्या हो रहा था? यहाँ पे अभी इसकी टाइम complexity हम डिस्कस करेंगे बट पहले देखो, अब पहले अगर हम स्क्वायर रूट एन वाला मेथड यूज़ करते हैं तो स्क्वायर रूट एन से क्या होता है हमारा? Q into square root of n time complexity होती है ना? हमारी अगर यहाँ पे हमें प्राइम नंबर हर बार कैलकुलेट करना पड़ता कि प्राइम है कि नहीं तो यहाँ पे square root of n time complexity होती। बट यहाँ पे अभी ये ओ ऑफ़ वन हो गया चेक ये जो चेक है ये ओ ऑफ़ वन हो गया, क्योंकि सारे के सारे प्राइम नंबर हमने मार्क कर लिए हैं। तो ये O Q into square root n की जगह यहाँ पे ओ ऑफ़ वन हो गया है ना? यहाँ पे ओ ऑफ़ वन हो चुका है। तो ये काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है। तो यहाँ पे इसको कोड को रन भी करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे नॉट प्राइम आ गया हमारा फोर के लिए, जो कि करेक्ट है। और उसके बाद हमारा फिर प्राइम प्राइम आ गया सेवनटीन नाइनटीन के लिए ट्वेंटी वन के लिए नॉट प्राइम और ट्वेंटी थ्री के लिए प्राइम आ गया। तो ये हमारा करेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है ना? एंड हमारे जो कंस्ट्रेंट्स थे q is equal to ten to power seven तक टेन टू पावर सेवन तक एंड हमारा यहाँ पे एन जो था, वो भी टेन टू पावर सेवन तक, वो भी टेन टू पावर सेवन तक। ये जो कंस्ट्रेंट्स है मेरे, ये हमारे कंस्ट्रेंट्स के लिए ये कोड चल जाएगा, ये वाला कोड चल जाएगा। अब देखते हैं इसकी टाइम complexity इसकी टाइम complexity मैं तुम्हें समझाता हूँ कैसे है। तो यहाँ पे ना मैं तुम्हें थोड़े ईजी वे में समझाता हूँ और तुम्हें मैथ्स में नहीं जाऊँगा तो तुम्हें बस बता दूँगा कि क्या हमारा जो फॉर्मूला बन रहा है वो किसके इक्वल होगा। तो बेसिकली हमें देखने की कितनी आइटरेशन हो रही है। तो बाहर वाला जो फॉर लूप है ना, जो बाहर वाला फॉर लूप है, उसमें हम क्या देखेंगे? उसमें हमारा देखो पूरा आइटरेशन क्या है, एक बाहर का एन का लूप है और अंदर एक हमारा मल्टीपल्स का लूप चल रहा है ना। तो हमारा अंदर का मल्टीपल्स का लूप अगर हम इफ़ वाली कंडीशन हटा दें तो हमारा तुम देखो अंदर वाला लूप हमारा कैसा चलेगा? टू के मल्टीपल्स के लिए एन बाई टू टाइम्स चलेगा, है ना? थ्री के मल्टीपल्स के लिए एन बाई थ्री टाइम्स चलेगा, फोर के मल्टीपल्स के लिए एन बाई फोर टाइम चलेगा, है ना? और फिर फाइव के मल्टीपल्स के लिए एन बाई फाइव टाइम चलेगा, up till n by n time चलेगा। तो ये सारा जो टोटल टाइम complexity है, यही है ना हमारा कि टू के मल्टीपल्स के लिए कितना चला? एन बाई टू टाइम्स अंदर वाला लूप, फिर थ्री के लिए एन बाई थ्री टाइम्स, है ना, ये सारा चला। तो इसको इसको अगर हम एक्सपैंड करें, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, एन को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये one by two plus one by three plus one by four, ये one by four, one by five, one by six, ये वन बाई सिक्स और वन बाई फोर इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने क्या किया है, यहाँ पे इफ़ वाली कंडीशन हटा दी है। इफ़ वाली कंडीशन हटा दी तो सारे डिवाइजर्स के लिए चल रहा है। तो ये हमारा अप टिल वन तक चलेगा, है ना। तो ये वाली जो चीज है, ये वाली जो चीज, इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू ना लॉग एन होती है, इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू लॉग एन होती है, तो हम इसको बोल देते हैं एन लॉग एन। बट अगर मैं अब if is prime is equal to equal to true वाली कंडीशन लगा दूं तो मेरा ये सारों के लिए नहीं चलेगा, ये सारों के लिए नहीं चलेगा। तो ये मेरा कितने के लिए चलेगा, n by two plus n by three plus n by five plus n by seven, है ना, प्लस फिर एन बाई इलेवन। बेसिकली सारे प्राइम नंबर्स के लिए चलेगा, सारे के सारे डिवाइजर्स के लिए नहीं चलेगा। तो जब सारे के सारे डिवाइजर्स थे तब ये चीज अप्रोक्सीमेटली लॉग एन के बराबर थी। बट अगर सारे के सारे ये चीज होती है ना, ये वाली चीज कि अगर सारे प्राइम नंबर्स के लिए चलाता हूं तो ये वाली जो चीज है अप्रोक्सीमेटली इक्वल हो जाती है log of log of n.
Log of log of n ये अंदर वाली चीज़, ठीक है? अगर मैं यहाँ पे n कॉमन ले लेता हूँ, n कॉमन ले लिया तो अंदर वाली one by two plus one by three plus one by five plus one by seven plus one by eleven up till, है ना? तो ये वाली चीज़ जो होती है approximately log of log of n के इक्वल हो जाती है। तो ये जो दोनों चीज़ें हैं ना, ये दोनों चीज़ें इसके जो प्रूफ होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ों, काफ़ी सारे मेथड से हम प्रूफ कर सकते हैं इसको मैथ्स में। एंड प्रूफ के अंदर मैं नहीं जाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर क्योंकि वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स मैथ्स है। एंड फ्रैंकली स्पीकिंग उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हें बस जानना है कि तुम्हारा कोड चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा in given conditions in given constraints उसके लिए काफ़ी है, ठीक है ना? उसके लिए काफ़ी है। जनरली टेलर सीरीज़ होती है और भी काफ़ी सारे मेथड्स होते हैं इसको चीज़ को प्रूव करने के लिए। तो अगर तुम्हें प्रूफ पढ़ना है तो तुम विकीपीडिया या काफ़ी सारी वेबसाइट से ऑनलाइन जाके तुम गूगल करके पढ़ सकते हो। तो बेसिकली अगर सारे डिवाइजर्स के लिए इफ़ कंडीशन के बिना अगर हम चलाएँगे तो ये वाला जो चीज़ है, ये एन लॉग एन हो जाता है। बट अगर मैं यहाँ पे सारे के सारे सिर्फ़ प्राइम्स के लिए चलाऊँगा इफ़ कंडीशन के साथ तो ये एन लॉग लॉग एन हो जाता है। ये वाला जो केस है ना, ये मैं नेक्स्ट वीडियो में भी डिस्कस करूँगा जब हम वेरिएशंस ऑफ़ सीव पढ़ेंगे डिवाइजर्स के केसेस के लिए। तो ये चीज़ हमारा उस टाइम पे आएगा। हमारी ये जो अभी एल्गोरिथम हमने पढ़ी है यहाँ पे, इसकी जो टाइम complexity है, ये एन लॉग लॉग एन है। ये जो टाइम complexity है एन लॉग लॉग एन है, ये वाली। अब यहाँ पे ना और भी काफ़ी कुछ ऑप्टिमाइजेशन लोग करते हैं बट मैं जनरली वो ऑप्टिमाइजेशन इतनी नहीं करता हूँ एंड करने की ज़रूरत भी नहीं तुम लोगों को। एक ऑप्टिमाइजेशन होती है कि यहाँ पे आई इंटू आई तक चला देते हैं लोग, है ना? वो भी चल जाएगा क्योंकि स्क्वायर रूट एन तक अगर हम कंप्यूट करते हैं तो चल जाता है जनरली तो वो भी कर सकते हैं। जनरली लोग यहाँ पे टू इंटू आई की जगह भी आई इंटू आई से चला देते हैं, वो भी चल जाता है, वो भी एक मतलब हमारी एक ऑप्टिमाइजेशन होती है। बट ये सारी ऑप्टिमाइजेशन तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो हमें कंस्ट्रेंट्स आते हैं ना generally ten to power seven तक तुम्हारा ये लूप चल जाता है ऑलरेडी तो टेन टू पावर सेवन तक तुम ऑलरेडी प्री कंप्यूट करके रख सकते हो। तो ये तुम्हारा कभी भी टाइम complexity को इतना इफ़ेक्ट नहीं करता है। तो ये पूरी तुम सीव चलाओ, क्योंकि जब हम आगे वेरिएशंस देखेंगे ना तो वेरिएशन में जब लोग यहाँ पे आई इंटू आई डाल देते हैं, जो हम अगली वीडियो में वेरिएशंस देखेंगे तो उससे ना काफ़ी सारे वेरिएशंस में गलत आंसर आता है। तो लोगों को कंफ्यूजन रहती है जनरली आई इंटू आई कब डालना है आई इंटू आई कब नहीं डालना है। तो मैं बताता ही नहीं हूँ किसी को कि भाई यहाँ पे तुम डालो, तुम बेसिकली बस यही वाला लूप चलाओ, ये वाला बेस्ट एंड यहाँ पे हमारी टाइम complexity होगी log of log of n है ना? तो ये हमारी टाइम complexity हो गई, ये हमारी होगी sieve algorithm. अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे काफ़ी सारे सीव के जो वेरिएशंस हैं कि लोएस्ट प्राइम कैसे फाइंड करना है किसी नंबर का, हाईएस्ट प्राइम किसी नंबर का कैसे फाइंड कर सकते हैं यूजिंग सीव, कैसे प्री कंप्यूट करके रख सकते हैं ना, ये सारी चीज़ें। या फिर हम प्राइम फैक्टराइजेशन ऑप्टिमाइज्ड वे में कैसे फाइंड कर सकते हैं, डिवाइजर्स कैसे स्टोर कर सकते हैं सारे के सारे नंबर्स के प्री कंप्यूट करके। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम नेक्स्ट की वीडियो में देखेंगे एंड तुम्हें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा वो वीडियो। तो I hope तुम्हें ये सारा समझ आ गया हो। कुछ चीज़ अगर नहीं समझ आई तो नीचे कमेंट करके बता देना, या मेरे को Discord में भी तुम टैग करके पूछ सकते हो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.